मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आज देश के कही हिस्सों में सूर्य उपासना का महा पर्व छठ मनाया जा रहा है। छठ पर्व का हिस्सा बनने के लिए लाखों स्रधालूं अपने घाउं, अपने घर, अपने परिवार के बीच पहुंचे हैं। मेरी प्रार्थना है कि छठ मैया सब की समरुद्धी, सब के कल्यान का आश्रवात दें। साथियों, सूर्य उपासना की प्रंपरा, इस बात का प्रमान है कि हमारी संस्कृती, हमारी आस्था का पक्रूती से कितना गहरा जुडाव है। इस पूजा के जरिये हमारे जीवन में सूर्य के प्रकास का महत्व समझाया गया है। साथ ही ये संदेश भी दिया गया है कि उतार चड़ाव जीवन का अभिन हिस्सा है। इसलिए हमें हर परिस्थिती में एक समान भाव रखना चाहिए। छट मेया की पूजा में भाती-भाती के फलों और ठेकुआ का प्रसाद चड़ाया जाता है। इसका वरत भी किसी कठीन साधना से कम नहीं होता। छट पूजा की एक और खास बात होती हैं कि इसमें पूजा के लिए जिन वस्तों का इस्तिमाल होता है। उसे समाज के विभिन लोग मिल कर तयार करते हैं। इसमें बांस की बनी टोकरी या सुपली का उप्योग होता है। मिट्टी के दियों का अपना महत्व होता है। इसके जरिये चने की पैदावार करने वाले किसान और बतासे बनाने वाले छोटे उद्यमियों का समाज में महत्व स्थापित किया गया है। इनके सहीयो की बिना छट की पूजा समपनी नहीं हो सकती। चटका पर्व हमारे जीवन में स्वच्चता के महत्पपर भी जोड़ देता है। इस पर्व के आने पर सामुदाइक स्तर पर सडक, नदी, घाट, पानी के विविन स्रोत सब की सफाय की जाती है। चटका पर्व एक भारत स्रेष्ट भारत का भी उदार है। आज विहार और पुर्वांचर के लोग देश के जिस भी कोन में हैं वहाँ धुम धाम से चटका आयोजन हो रहा है। दिल्ली, मुंबई समेत, महारश के अलग-अलग जिनों और गुजरात के कई हिस्सों में चटका बड़े पहमाने पर आयोजन होने लगा है। मुझे दियाद है, पहले गुजरात में उतनी चटकुजा नहीं होती थी, लेकिन समय के साथ आज करीब-करीब पुरे गुजरात में चटकुजा के रंग नजर आने लगे हैं। ये देखकर मुझे भी बहुत खुशी होती है। आजकर हम देखते हैं विदेशों से भी चटकुजा की कितनी भव्य तस्विरे आती हैं। यानि भारत की समरिद्विरासत हमारी आस्था दुनिया के कोने कोने में अपनी पहचान बढ़ा रही है। इस महापर्व में शामिल होने वाले हर आस्थावान को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है।